नमस्कार, मैं हूं अभिषेक कौशिक और आप देख रहे हैं Jan Prahari Media। इस वक्त का सबसे बड़ी खबर, जी हां, बिग ब्रेकिंग, बिग ब्रेकिंग खबर से आपको रूबरू करा रहा हूं। BJP ने रचा ऐसा चक्रव्यूह कि बैक फुट पर आए नीतिश कुमार। जी हां, BJP ने ऐसा रचा चक्रव्यूह कि बैक फुट पर आए नीतिश कुमार। आपको सुनकर हैरानी हो रही होगी कि कुछ चंद मिनट घंटों पहले नीतिश कुमार एक नए समीकरण की तरफ बढ़ रहे थे। कहा बिहार की सरकार की एक नई रूपरेखा तैयार हो रही थी, BJP ने बड़ा खेला कर दिया। जी हाँ, BJP ने बड़ा खेला कर दिया और नीतिश कुमार को नए समीकरण के लिए रोक दिया है। नीतिश कुमार बैक फुट पर आ गए और नीतिश कुमार बैक फुट पर ही नहीं आए, भागकर नालंदा चले गए। जी हाँ, इस वक्त का सबसे बड़ी खबर है, breakingnews है कि बिहार के राज्यपाल फागुन चौहान को दिल्ली बुला लिया गया। जी, चार दिन के दिल्ली यात्रा पर फागुन चौहान को जाना, नीतिश कुमार को नालंदा जाना, राजनीतिक उथल-पुथल के में जो केंद्र बिंदु बने हुए थे आरसीपी सिंह, रामचंद्र प्रसाद सिंह केंद्रीय मंत्री, वह भी दिल्ली रवाना हो गए बगैर किसी प्रतिक्रिया दिए हुए। अब मैं आपको बता दूं कि कैसे नीतिश कुमार बैकफुट पर आए और BJP ने क्या चक्रव्यूह रचा। BJP नीतिश कुमार को बैकफुट पर लाने के लिए आरसीपी सिंह को ऑफर दे दिया है कि आप बीजेपी ज्वाइन कर सकते हैं और बीजेपी के कोटा से राज्यसभा जा सकते हैं। नीतिश कुमार हिल गए हैं। जी हां, इस वक्त का सबसे बड़ी खबर से आपको रूबरू करा रहे हैं कि आरसीपी सिंह बीजेपी के टिकट से, बीजेपी के तरफ से, बीजेपी के कोटा से राज्यसभा जा सकते हैं। और आप समझ लीजिए कि यदि बीजेपी को आरसीपी अगर ज्वाइन करते हैं तो जेडीयू, जेडीयू का क्या हाल होगा। जेडीयू समाप्त हो सकती है, जेडीयू का अस्तित्व मिट सकता है। और नीतिश कुमार अब यूं कह सकते हैं कि नीतिश कुमार अभिमन्यु की तरह चक्रव्यूह में फंस गए हैं। बिल्कुल फंस गए हैं, क्योंकि अब इस चक्रव्यूह से कैसे नीतिश कुमार निकल सकते हैं। और नीतिश कुमार के जो रणनीतिकार हैं, नीतिश कुमार जिस नाव पर सवार हैं, उस नाव के जो नाविक हैं ललन सिंह, उस नाव को कैसे किनारा लगा सकते हैं, यह तो देखने वाली बात होगी। लेकिन मैं फिलहाल आपको एक और बिग breakingnews दे रहा हूं कि जब आरसीपी सिंह बीजेपी से राज्यसभा जा सकते हैं तो जेडीयू से राज्यसभा कौन जा सकता है। तो जी हाँ, इस पर भी मंथन हो रहा है और हो सकता है उपेंद्र कुशवाहा, उपेंद्र कुशवाहा राज्यसभा जा सकते हैं जेडीयू के तरफ से। जेडीयू के तरफ से उपेंद्र कुशवाहा राज्यसभा जा सकते हैं और आरसीपी सिंह यदि बीजेपी के टिकट पर जाते हैं। यूं तो नीतिश कुमार अब डैमेज कंट्रोल करने में लग गए हैं। अभी फिलहाल अपने प्रवक्ताओं को, अपने नेताओं को और अपने विधायकों को सोशल फोरम पर और मीडिया में किसी भी प्रकार की प्रतिक्रिया देने से मना किया गया है और सभी नेता कार्यकर्ता जेडीयू के प्रतिक्रिया देने से बच रहे हैं। लेकिन अभी देखिए कल तक में क्या होता है। बहत्तर घंटे की जो समय सीमा बांधा गया है उस समय सीमा का इंतजार हम सब और आपको भी है। देखते हैं कि उस बहत्तर घंटे के समय सीमा के अंदर क्या हो सकता है। लेकिन बीजेपी के रणनीतिकार भी लग चुके हैं और हो सकता है कि इसका बहुत बड़ा खामियाजा जेडीयू को और खास करके नीतिश कुमार को भुगतना पड़ सकता है। इन्हीं शब्दों के साथ मैं हूं अभिषेक कौशिक और आप देख रहे हैं Jan Prahari Media। जय हिंद, जय भारत।